नमस्कार फ्रेंड्स, मैं रविंद्र कुमार महतो एक बार फिर अपने YouTube channel RKTC DHANBAD पर आप लोगों का स्वागत करता हूं। हम लोग DC Machine डिस्कस कर रहे थे और आज इस सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे condition for maximum output power. Condition for maximum output power किसके लिए? तो DC Machine के लिए। यानी एक DC Machine किस कंडीशन पर आपको मैक्सिमम आउटपुट पावर देगा, इसी चीज़ को इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ DC Machine के अंतर्गत हम लोग डीसी जनरेटर और डीसी मोटर को कंसिडर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग डीसी जनरेटर पर आ जाते हैं। तो ये है एक सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर का सर्किट डायग्राम। ये देखिए फील्ड सर्किट है और ये देखिए आर्मेचर सर्किट है। तो फील्ड सर्किट पर हम लोग आते हैं। ये वीएफ हमारा फील्ड सप्लाई वोल्टेज है डीसी में और आईएफ हमारा फील्ड सप्लाई करंट है। ठीक है, और आर्मेचर सर्किट पर ईजी क्या है, जनरेटेड ईएमएफ है, आरए आर्मेचर वाइंडिंग का रेसिस्टेंस है, आरएल लोड रेसिस्टेंस है। ठीक है, और आईए हमारा क्या है, आर्मेचर करंट है। तो लोड रेसिस्टेंस आरएल के अक्रॉस जो हम लोगों को वोल्टेज मिलेगा भी, इस भी को हम लोग कहते हैं क्या, टर्मिनल वोल्टेज कहते हैं या आउटपुट वोल्टेज कहेंगे, किसका, डीसी जनरेटर का। ठीक है, यहाँ देखिए आर्मेचर सर्किट पर एक ब्रश कॉन्टैक्ट ड्रॉप होता है। ठीक है, वी बी दो वोल्ट का, जिसको हम यहाँ पे नेग्लेक्ट करके चल रहे हैं। ठीक है, तो अब क्या है कि इस आर्मेचर सर्किट पर अगर हम लोगों को आर्मेचर करंट आई ए निकालना हो तो उसके लिए हम लोगों को ओम्स लॉ का सहारा लेना पड़ेगा। तो according to Ohm's law I equal to E G divided by R A plus R L हो जाएगा। अब देखिए क्या है कि आर एल के अक्रॉस जो हम लोगों को पावर मिलेगा वही पावर हमारा जनरेटर का आउटपुट पावर होगा, जिसको हम लोग पी नॉट से डिनोट करेंगे। तो इस तरह से output power P naught equal to I A square into R L हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि यहाँ जो ऊपर से आई ए आपको मिला है, आई ए का वैल्यू मिला है, उस आई ए के वैल्यू को यहाँ पुट कर देंगे। तो इस तरह से output power P naught equal to E G divided by R A plus R L हो जाएगा, इधर स्क्वायर हो जाएगा, इंटू आर एल हो जाएगा। तो ये है आउटपुट पावर का इक्वेशन किसके लिए, तो डीसी जनरेटर के लिए। ठीक है, अब कहता है कि आउटपुट पावर को अगर आप मैक्सिमम चाहते हैं तो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना होगा according to maxima minima concept. ठीक है, यानी आउटपुट पावर को आरएल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके जीरो करेंगे तो उससे आपको एक कंडीशन प्राप्त होगा, उसी कंडीशन पर हमारा डीसी जनरेटर का आउटपुट पावर मैक्सिमम हो जाएगा। तो चलिए इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पी नॉट का वैल्यू ऊपर से ये वाला लेना है आपको। यहाँ देखिए क्या है कि ई जी स्क्वायर जो है हमारा यहाँ कांस्टेंट रेट होगा, बाद बाकी डिफ्रेंशिएशन आपका लगेगा किस पर, तो R L divided by R A plus R L के स्क्वायर पर लगेगा, और फिर हम लोगों को जीरो करना है, इक्वल टू यहाँ पे जीरो करना है। अब देखिए क्या है कि यहाँ दो चीज़ों का गुना जीरो है, जिसमें ई जी आपका क्या है, नॉन जीरो है। ठीक है, अर्थात ये डिफ्रेंशिएशन वाला टर्म आपका सर्टेनली जीरो होगा। ठीक है, तो इस तरह से जो है ये डिफ्रेंशिएशन वाला टर्म को हम लोग यहाँ जीरो कर दिए हैं। ठीक है, अब देखिए क्या है कि डिफ्रेंसिएशन का रूल लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे तो ये डिनोमिनेटर हो गया, डिफ्रेंसिएशन ऑफ न्यूमरेटर हो गया, माइनस न्यूमरेटर फिर डिफ्रेंसिएशन ऑफ डिनोमिनेटर और डिवाइडेड बाय हो जाएगा डिनोमिनेटर का स्क्वायर और इक्वल टू यहाँ पे जीरो करना है, ठीक है। तो इस वाले इक्वेशन को सॉल्व करने पर हम लोगों को ये वाला इक्वेशन प्राप्त होगा और इस इक्वेशन में R A plus R L को कॉमन ले लेना है, ठीक है। तो R A plus R L common ले लेंगे तो ब्रैकेट के भीतर आपका बचेगा R A plus R L, ठीक है, माइनस टू आर एल बचेगा और इक्वल टू तो जीरो रखना ही है। यहाँ भी देखिए दो चीज़ों का गुना जीरो है जिसमें R A plus R L non zero है, ठीक है, अर्थात ये वाला टर्म सर्टेनली जीरो होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पे ये वाला टर्म को जीरो करना है आपको, ठीक है, और सॉल्व करना है तो कुछ इस तरह का रिजल्ट आपको मिलेगा, ठीक है, यानी R A equal to R L. तो R A equal to R L जो है यही है condition for maximum output power. इसी कंडीशन पर जो है जनरेटर का आउटपुट पावर आपका मैक्सिमम होगा। तो चलिए हम लोग मैक्सिमम आउटपुट पावर जो है कैलकुलेट करेंगे। तो ये देखिए आउटपुट पावर का इक्वेशन ये है, इस इक्वेशन पर ये वाला condition R A equal to R L का कंडीशन अगर लगा देंगे तो हमारा आउटपुट पावर मैक्सिमम हो जाएगा। तो चलिए आउटपुट पावर मैक्सिमम या P naught max equal to क्या हो जाएगा, तो ई जी तो अपने जगह पर है, आर ए के जगह आर एल पुट करेंगे तो यहाँ नीचे टू आर एल हो जाएगा, टू आर एल हो जाएगा, फिर स्क्वायर अपने जगह पर है और इंटू आर एल हो गया यहाँ पे। तो इसको सॉल्व करने पर क्या मिलेगा, P naught max equal to E G square divided by four R L square into R L हो जाएगा, ठीक है। इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा ई जी स्क्वायर, ठीक है, divided by four R L, और चूंकि ये पावर है तो इसका मात्रक आप वाट में ले सकते हैं। तो इस तरह से, ठीक है, मैक्सिमम आउटपुट पावर जो है उसको इस फार्मूला द्वारा आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना है कि आर एल के जगह पर आप आर ए का भी प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम आउटपुट पावर कंडीशन पर R A equal to R L होता है, तो इस जगह आर एल के जगह पर आप आर ए का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए क्या है कि जिस समय आपका, ठीक है, पावर आउटपुट मैक्सिमम होता है उस समय आर ए और आर एल बराबर है, ठीक है, यहाँ आर ए और आर एल बराबर है। इन that case अगर वोल्टेज डिवाइडर रूल का अगर हम लोग उपयोग करें तो यहाँ का voltage drop E G by two होगा और यहाँ का भी वोल्टेज ड्रॉप आर एल के अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो भी ई जी बाई टू होगा, यानी रेजिस्टेंस बराबर होगा तो वोल्टेज इक्वल बढ़ता है। तो यहाँ आर ए के अक्रॉस भी आपको ई जी बाई टू ड्रॉप होगा और आर एल के अक्रॉस भी आपको ई जी बाई टू ड्रॉप होगा। अर्थात जिस समय आपका पावर आउटपुट मैक्सिमम होता है उस स्थिति पर भी equal to E G by two लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा अरेंज कर लीजिए, ई जी को इधर लाएंगे तो क्या होगा, डिवाइडेड में चला जाएगा, यानी भी बटा E G equal to half हो गया। अब क्या करना है कि ऊपर भी आई से गुना करना है, नीचे भी आई से गुना करना है, तो हो जाएगा क्या, V into I divided by E G into I. तो we into आई ए जो है यहाँ पे ये आपका पी ओ मैक्स हो गया, ठीक है, और ई जी इंटू आई ए जो है यहाँ पे पी आई हो गया, तो ठीक है, और ये हाफ को आप यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव लिखते हैं। तो इस तरह से आउटपुट पावर बटा इनपुट पावर हो गया। तो आउटपुट पावर बटा इनपुट पावर को एफिशिएंसी कहते हैं, और एफिशिएंसी इक्वल टू जो है जीरो पॉइंट फाइव है, या फिर परसेंटेज में आप फिफ्टी परसेंट बोल सकते हैं, ठीक है।
तो कहने का अर्थ ये होगा कि जिस समय आपका जनरेटर पर मैक्सिमम आउटपुट पावर प्राप्त होता है उस समय R A equal to R L होता है, ठीक है। और मैक्सिमम आउटपुट पावर को आप, ठीक है, इस फॉर्मूला द्वारा कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। और जिस समय आपको मैक्सिमम आउटपुट पावर प्राप्त होता है डीसी जनरेटर पर, उस समय डीसी जनरेटर का एफिशिएंसी मात्र 50% होता है, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं डीसी मोटर पर। तो ये देखिए सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर का सर्किट डायग्राम बनाया हुआ है। ये देखिए फील्ड सर्किट है और ये देखिए आर्मेचर सर्किट है। वीएफ हमारा फील्ड सप्लाई वोल्टेज है डीसी में और आईएफ हमारा फील्ड सप्लाई करंट है। ये देखिए आर्मेचर सर्किट पर ईबी हमारा बैक ईएमएफ है, आर ए आर्मेचर वाइंडिंग का रेसिस्टेंस है, वी हमारा सप्लाई वोल्टेज है और आई ए हमारा आर्मेचर करंट है। हम यहाँ भी इस आर्मेचर सर्किट पर ब्रश कॉन्टैक्ट ड्रॉप भी भी जो 2 वोल्ट का होता है उसको हम लोग नेग्लेक्ट करके चल रहे हैं। तो अब आर्मेचर सर्किट पर अगर हम लोग के वी एल लेंगे, ठीक है, तो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं V equal to E B plus I R A लिख सकते हैं। यहाँ से ई बी निकालेंगे तो हमारा हो जाएगा V minus I R A हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, एल एच एस में भी आर एस आई ए से गुना करेंगे और आर एच एस में भी आई ए से गुना करेंगे। तो इस तरह से E B into I A जो है ये आउटपुट पावर हो जाता है डीसी मोटर का, equal to V into I A हो गया minus I A square into R A हो जाएगा। तो यही है आउटपुट पावर का इक्वेशन, किसके लिए, तो डीसी मोटर के लिए, ठीक है। अब कहता है कि अगर आपको आउटपुट पावर मैक्सिमम चाहिए तो ये वाले कंडीशन को आपको सेटिस्फाई करना है, यानी आउटपुट पावर को आपको आई ए के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके जीरो करेंगे तो आपको एक कंडीशन प्राप्त होगा, उसी कंडीशन पर जो है आपका आउटपुट पावर मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। किसके लिए, तो डीसी मोटर के लिए। तो चलिए इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे पी नॉट का जो है वैल्यू है यहाँ से आपको लेना है, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं, ठीक है। Differentiation of P naught with respect to I निकालते हैं। तो ये हो जाएगा क्या, यहाँ देखिएगा आई ए के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा, इस टर्म का डिफ्रेंसिएशन कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, भी मिलेगा, ठीक है। और इस टर्म का अगर हम लोग आई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हो जाएगा two I A into R A हो जाएगा। तो इस तरह से differentiation of P naught divided by D I A, चाहे differentiation of P naught with respect to I A equal to आपका हो जाएगा V minus two I A into R A और इक्वल टू आपको जीरो करना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पर हम लोगों को मिलेगा V equal to two I A into R A हो जाएगा, या फिर I R A निकालिएगा तो इक्वल टू हो जाएगा we by two, ठीक है, ठीक है, I R A equal to V by two होगा। अब देखिए क्या है कि हम लोग ये वाला इक्वेशन पर आते हैं, यहाँ I R A का वैल्यू हम पुट कर दे रहे हैं, I R A का value V by two put कर दे रहे हैं, तो होगा क्या, V equal to E B plus V by two हो जाएगा। इसको सॉल्व करने पर ई बी इक्वल टू आपका we by two होगा। तो ये देखिए I A R A equal to V by two या E B equal to V by two, ठीक है, यही है condition, condition for maximum output power. यही कंडीशन पर आपको जो है डीसी मोटर का पावर आउटपुट क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है।
अब हम लोग जानते हैं डीसी मोटर का आउटपुट पावर को P naught equal to E B into I A लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है यहाँ पर, ठीक है, ठीक है, ये वाला कंडीशन जो आप देख रहे हैं, ये वाला कंडीशन को इस इक्वेशन पर लागू करेंगे तो जो पी पी नॉट है या आउटपुट पावर जो है वो हमारा मैक्सिमम हो जाएगा। तो maximum output power equal to हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, ये ई बी की जगह वी बाई टू पुट कर दीजिए और आई ए अपने जगह पर रहेगा। तो इस तरह से हम लोग जो है पावर इक्वेशन पर ये वाला कंडीशन को अप्लाई करके हम लोग जो है प्राप्त कर रहे हैं क्या, मैक्सिमम आउटपुट पावर किसके लिए, तो डीसी मोटर के लिए। तो इस तरह से P O max equal to V by two into I हो जाएगा, इसको सॉल्व करने पर मिलेगा V into I divided by two हो जाएगा। तो ये जो इक्वेशन है आपका, ये होता है मैक्सिमम आउटपुट पावर किसका, तो डीसी मोटर का। और चूंकि पावर है तो आप इसका मात्रक वाट में ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है कि यहाँ पे V इंटू आई ए जो है इसको लेफ्ट साइड ले आइए, तो यहाँ क्या होगा, P O max divided by V into I A हो जाएगा। V इंटू आई ए को इधर लाएंगे तो बट्टा में हो जाता है, तो बचेगा क्या, आर एच एस पर, आर एच एस पर बटे बचेगा आपका हाफ, जिसको आप जीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है कि ऊपर वाला तो पी ओ मैक्स है, लेकिन नीचे जो डिनोमिनेटर है यहाँ V इंटू आई ए, वो हमारा इनपुट पावर है, जिसको हम लोग पी आई से सूचित करते हैं, ठीक है। तो P O max by P I equal to zero point five हो गया। तो है ये क्या, ये आउटपुट पावर बटा इनपुट पावर है, तो इसको आप एफिशिएंसी लिख सकते हैं। तो एफिशिएंसी इक्वल टू क्या होता है, जीरो पॉइंट फाइव या परसेंटेज में फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे यही समझ में आ रहा है कि ठीक है कि डीसी मोटर, डीसी मोटर पर जिस समय आपको, ठीक है, आउटपुट पावर मैक्सिमम प्राप्त होता है, या डीसी मोटर पर जिस समय आपको मैक्सिमम आउटपुट पावर प्राप्त होता है, उस समय I R equal to V by two होता है या E B equal to V by two होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो है maximum output power DC motor का, उसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, V into I A by two watt लिख सकते हैं, ठीक है। और जिस समय डीसी मोटर पर जो है मैक्सिमम आउटपुट पावर आपको प्राप्त होता है, उस समय डीसी मोटर का एफिशिएंसी मात्र फिफ्टी परसेंट होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो है condition for maximum output power देख लिए, ठीक है, डीसी जनरेटर का और डीसी मोटर का भी देख लिए। आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और चैनल्स पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, कमेंट, कमेंट जो है वो अवश्य करें ताकि हमको एक फीडबैक प्राप्त हो, ठीक है, और बेहतर वीडियो हम बना सकें। धन्यवाद।